हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों को class 12 की सामान्य हिंदी विषय के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण कवि जयशंकर प्रसाद का हम साहित्यिक परिचय बताते हुए उनकी कृतियों का वर्णन करना सिखाएंगे। आप सभी को पता है लगभग हर साल बोर्ड एग्जाम में जयशंकर प्रसाद का साहित्यिक परिचय पूछा ही जाता है और ये भी पता है कि ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर में आता है। साहित्यिक परिचय लिखने के पश्चात उनकी कृतियाँ लिखना बहुत ज़्यादा अनिवार्य होता है, क्योंकि जब कृतियाँ लिखते हो तो कम से कम आपको दो मार्क्स मिलते हैं। तीन प्लस दो होते हैं ना, तीन नंबर आपको साहित्यिक परिचय के मिलते हैं और दो मार्क्स आपको कृतियों के मिलते हैं। और कृतियों को मैं आप लोगों को यहाँ पर ट्रिक के माध्यम से सिखाने वाला हूँ, तो सभी विद्यार्थी वीडियो को अंत तक देखेंगे। अच्छी तरीके से अगर आप देख लेते हो तो यहीं पर आप लोगों को तैयार हो जाएगा। मात्र तीन चार मिनट की क्लास है, अंत तक जरूर देखिएगा। और जो विद्यार्थी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक, जिससे आगे की क्लासों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जयशंकर प्रसाद का अगर आप लोगों को क्या लिखना है भैया, साहित्यिक परिचय। तो मैंने कहा था किसी भी लेखक का या कवि का साहित्यिक परिचय अगर आपको लिखना है तो सबसे पहले उसका जन्म कहाँ पर हुआ है, किस गांव में हुआ है, उसके माता पिता का क्या नाम है, ये सब कुछ बेसिक बातें आप लोगों को एक दो लाइन में लिखनी ही रहती। अगर ये नहीं लिखोगे तो फिर साहित्यिक परिचय किस बात का। बहुत सारे विद्यार्थी हमारे पास कमेंट करते हैं। तो देखिए भाई, आप सभी लोगों को साहित्यिक परिचय लिखना तो सबसे पहले उस लेखक का जन्म, जन्म स्थान मतलब किस सन में हुआ था और यहाँ तक कि मृत्यु पता तो आप जरूर लिख दीजिए, उसके बाद उसका साहित्यिक परिचय लिखिएगा। तो सबसे आसान लैंग्वेज में मैंने यहाँ पर नोट किया है, छायावादी युग के प्रवर्तक महाकवि जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी के एक संपन्न वैश्य परिवार में अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। अब इस लाइन को लिखने के लिए आप सभी लोगों को काला और नीला पेन दोनों यूज करना है। आपको जहां पर जयशंकर प्रसाद नाम आए वहां पर काले पेन का यूज कीजिएगा, छायावादी युग है यहाँ पर आप जो है काले पेन का यूज कीजिएगा, ठीक है, इसका इंप्रेशन पड़ता है अच्छा खासा। तो छायावादी युग के प्रवर्तक महाकवि जयशंकर प्रसाद का जो जन्म है वो काशी के एक संपन्न वैश्य परिवार में अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था, लिख सकते हो। आगे आपको लिखना है इनके पिता और इनके बड़े भाई बचपन से में ही स्वर्गवासी हो गए थे, ठीक है। अब बचपन में इनके पिताजी और बड़े भाई जो है उनका स्वर्गवास हो गया था, तो जाहिर सी बात उनके ऊपर जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा थी, ठीक। तो जीवन के अंतिम दिनों में ये राज्यक्षमा रोग से पीड़ित रहने के कारण उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका स्वर्गवास हो गया। और जो उन्नीस सौ सैंतीस में इनका स्वर्गवास हुआ तो ये अल्पायु में ही थे, मतलब इनकी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं थी। अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी में इनका जो है जन्म हुआ था और उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका स्वर्गवास हो गया था। इतना लिख देना, उसके बाद आ जाना है आपको साहित्यिक परिचय पर।
इसमें लिखना है जयशंकर प्रसाद छायावादी काव्य के जन्मदाता एवं छायावादी युग के प्रवर्तक समझे जाते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए छायावादी युग के प्रवर्तक को काले पेन से लिख सकते हो, बहुत ही बढ़िया अच्छे तरीके से लिख सकते हो। और छायावादी काव्य के जन्मदाता, इसको भी आप काले पेन से लिख सकते हो। मतलब जयशंकर प्रसाद छायावादी काव्य के जन्मदाता कहे जाते हैं, साथ ही में छायावादी युग के प्रवर्तक समझे जाते हैं। इनकी जो रचना है वो कामायनी में छायावादी प्रवृत्तियों एवं विशेषताओं का समावेश हुआ है। इनकी जो रचना है कामायनी, कामायनी में क्या हुआ है, छायावादी प्रवृत्तियों और विशेषताओं का क्या हुआ है, समावेश हुआ है। फिर आपको लिखना है नई लाइन से थोड़ी सी जगह छोड़ दीजिएगा आगे, ऐसे पैराग्राफ चेंज करना है। छा प्रसाद छायावादी युग के सर्वश्रेष्ठ कवि रहे हैं। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो आपके प्रसाद हैं वो छायावादी युग के सर्वश्रेष्ठ कवि रहे हैं। प्रेम और सौंदर्य इनके काव्य का प्रमुख विषय रहा है। प्रेम और सौंदर्य इनके काव्य का प्रमुख विषय रहा है। इन्होंने अपनी कविताओं में हिंदी काव्य जगत की में एक नवीन क्रांति उत्पन्न कर दी। मतलब इन्होंने अपनी कविताओं के माध्यम से हिंदी काव्य जगत में एक नवीन क्रांति उत्पन्न कर दी और इनकी इसी क्रांति ने भैया एक नए युग छायावादी युग का सूत्रपात कर दिया या एक नए युग छायावादी युग का सूत्रपात किया। ये हो गया इनका साहित्यिक योगदान, ठीक है। अब देखिए इतना आप लिख लोगे, 80 शब्दों में लिखना रहता है मैक्सिमम, तो 80 शब्द आपके लिए बहुत ज़्यादा हो गए। आपको अगली हेडिंग डालना है कृतियाँ। क्या डालना है, कृतियाँ। और कृतियों को देखिए भैया मैं आप लोगों को एक ट्रिक के माध्यम से बताना जा रहा हूँ, बहुत ही आसान लैंग्वेज में। थोड़ा ऊपर रफ कर देंगे, ठीक है, क्योंकि हमारे पास जगह नहीं है यहाँ पर। तो आपको अगली हेडिंग लगा लेना है कृतियाँ। और कृतियाँ आप किस ट्रिक से याद करोगे, कृतियों में आपको लिखना है इनकी कृतियाँ निम्नलिखित हैं, इनकी रचनाएं निम्नलिखित हैं। अच्छे तरीके से लिखना है, इनकी रचनाएं निम्न हैं या निम्नलिखित हैं। अब आपको ट्रिक देखिए, मैं एक ट्रिक बता दे रहा हूँ, उधर थोड़ा सा रब दे रब कर देता हूँ। देखिए ट्रिक बहुत आसान है, मैं ट्रिक इधर लिखे दे रहा हूँ, ट्रिक याद कर लीजिएगा, इससे आप दो तीन चार पांच रचनाएं जरूर लिख लोगे। एक विचित्र झलक, ट्रिक क्या है, एक विचित्र झलक। अब इसमें देखिए इनकी कितनी रचनाएं छुपी हुई हैं। एक विचित्र झलक ये ट्रिक इनकी। एक देखिए यहाँ पर एक में ए है और का है, तो ए से आप लिख सकते हो एक घूंट, एक इनकी रचना हो गई एक घूंट। उसके बाद का है, का से अभी मैंने एक रचना आपको बताई कामायनी, ये इनकी रचना है, ठीक है। उसके बाद विचित्र, वी का मतलब होता है विशाख, विशाख इनकी एक रचना है, तो एक रचना हो गई विशाख।
उसके बाद ची, ची का मतलब हो जाएगा चित्रधारा, चित्रधारा भी इन्हीं की रचना है। उसके बाद देखिए त्र, ठीक है, तो त्र से आपको कुछ नहीं लिखना है, इसमें चित्र था तो चित्रधारा हो गया। फिर आगे झा है, झा से इनकी रचना हो जाएगी झरना, ठीक। फिर है ला, झलक है ना, ला, ला से हो जाएगी लहर, और का, का से आपकी हो जाएगी कंकाल। इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः सात रचनाएं इनकी आप लिख दोगे, इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। सात रचनाएं लिखना कोई मामूली बात नहीं होती, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर इसका ट्रिक का जो है प्रयोग किया है और उम्मीद है कि यह ट्रिक आप सभी को पसंद आई होगी और इस ट्रिक के माध्यम से आप जो है इनका साहित्यिक परिचय अच्छे तरीके से लिख डालोगे। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको मिलता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।